जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, नवरात्रि पर ये साधना अपने घर में करके सिर्फ एक दिन में दिव्य दृष्टि खोलो, शक्ति प्राप्त करो। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आप लोगों को जो इस वीडियो में नवरात्रि की साधना बताने जा रही हूँ, यदि आपने एक बार नवरात्रि के समय ये साधना किसी भी टाइम कर ली तो ये मैं आपको गारंटी दे रही हूँ इस बात की, आपकी दिव्य दृष्टि उसी टाइम खुलेगी जब आप ये साधना नवरात्रि के दिनों में करेंगे। जैसे कि आपको पता है पता है पंद्रह अक्टूबर से नवरात्रि लगने वाले हैं और पहला दिन है, ठीक है। उन्हीं दिनों में आप लोगों को माँ भगवती की साधना करनी है और जो साधना मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, ये एक ऐसी साधना है जिससे आप लोग आसानी से अपनी दिव्य दृष्टि को खोल सकते हो। और जब आपको दिव्य दृष्टि आपकी खुल जाएगी तो शक्ति तो आपको ऑलरेडी प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। तो साधना बताऊंगी इस वीडियो के माध्यम से और ये भी बताऊंगी कि जब आपकी दिव्य दृष्टि खुल जाएगी तो आपको कैसे पता चलेगा, सब कुछ मैं बताने वाली हूँ। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो भाई जितने भी माता काली के भक्त हैं या अन्य देवियों के भक्त हैं, ठीक है, नवरात्रि के दिन आने वाले हैं, ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। पंद्रह तारीख से पहला नवरात्रा है, माँ वैष्णो देवी के नवरात्रे हैं और इसी नवरात्रों में माँ वैष्णो देवी की आपको एक ऐसी साधना बताने वाली हूँ जिससे आपकी दिव्य दृष्टि उसी वक्त खुलेगी और जब खुलेगी तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी दिव्य दृष्टि खुल चुकी है। जो मैं आपको साधना बताऊंगी, इस साधना से आपको नौ देवियों की शक्तियां प्राप्त होती है, नौ देवियों का आशीर्वाद प्राप्त होता है जब आप ये साधना अपने घर में नवरात्रों के समय करेंगे। और ये साधना आपको सिर्फ एक बार ही करनी है, ठीक है, बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप पहली दफ़ा इस साधना को करेंगे तो पहली दफ़ा में ही आपकी दिव्य दृष्टि खुल जाएगी और आपको अन्य देवियों की शक्ति प्राप्त हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको पहले समझा देती हूँ साधना कैसे करनी है अपने घर में। पहले दिन नवरात्रि का पंद्रह अक्टूबर का है, ठीक है। उसी दिन आपको सुबह के टाइम या तो शाम के टाइम माता काली का आह्वान करना है, ठीक है। जो जो जिस देवी के भक्त हैं वो अपनी देवियों का आह्वान करें। यहाँ पर हम माता काली की बता रहे हैं आपको। तो आपको एक हवन करना है छोटा सा अपने घर में साधना के तौर पे। उसी हवन में आपको माता काली को प्रिय भोग उनका चढ़ाना है। जैसे कि मैं आपको भोग बता दूं, हवन में आपको माँ को ये भोग देना है। आपको देनी है तीन नींबू की भेंट, एक जायफल की भेंट, ठीक है, सात बतासे, चौदह लौंग, और एक मीठा पान और उसके साथ साथ साबुत सुपारी, थोड़े से काले तिल, मिश्री, हरी इलायची, थोड़ा सा भूरा, ठीक है। ये भोग आपको माता काली को हवन में देना है अपने घर में और उसके साथ आपको एक सूखे गोले की भेंट माता काली को देनी है। और ये जो साधना है ये आपको दिव्य दृष्टि खोलने के लिए ही है और किसी चीज़ के लिए नहीं है, ठीक है। और आपको एक मंत्र माता काली का लेना है जिससे कि आपको मंत्र इकतालीस बार बोलना है जब आप ये साधना करेंगे, ठीक है। जब मत, मतलब आप हवन में माता काली को ये भोग प्रसाद सब कुछ चढ़ा देंगे, जब आप अच्छे तरीके से कर लेंगे, लास्ट में आपको माता काली के बीज मंत्र को बोलना है। मंत्र आप बीज कोई सा भी ले सकते हैं, ऑलरेडी आपको पता ही होगा माता काली के बीज मंत्रों के बारे में, जैसे ओम क्रीं कालिकाय नमः, ये वाला मंत्र है, सबसे बेस्ट मंत्र है। इससे आगे और कोई मंत्र ऐसा नहीं है भाई। ये मंत्र ऐसा है कि ये अगर कोई व्यक्ति सच्चे मन से इसको जप ले, ध्यान लगा के माता काली का, तो ये आपको माता काली तक ज़रूर पहुंचाता है, जैसे मुझे इसने पहुंचाया था, ठीक है। मेरे भी गुरु नहीं था, मैंने भी इसी मंत्र का जाप किया था जब मेरे पास कोई शक्ति नहीं थी, तो इसी मंत्र से मुझे माता काली की योगनी शक्तियाँ प्राप्त हुई थी। तो आप भी इसी मंत्र का जाप करें, ये आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। और आपको भोग किसके ऊपर देना है? भोग आपको कंडे की अग्यारी पर देना है। कंडे को गैस पे जलाओ, ठीक है, गैस पे जलाओ थोड़ी देर, जैसे ही उसमें से धुआं निकलेगा तेज तेज निकलने दो। जब धुआं निकलना बंद हो जाएगा तो समझ जाना आपकी अग्यारी बन चुकी है। और अग्यारी को सिर्फ हवन कुंड में डालो, हवन कुंड में डालते ही उसके ऊपर सरसों के तेल डालो, दो तीन चम्मच कम से कम, अपने आप ही उसमें से धुआं निकलना स्टार्ट हो जाएगा। और एक तिल्ली जलाओ और यूँ टच करो, अपने आप ही अग्नि में माता काली आकर हाजिर हो जाएगी और आपकी सारी की सारी पूजा माता काली को स्वीकार होएगी। अगर आपकी लौंग चटकने लगेगी, यानी कि आप सात बतासे जब चौदह लौंग चढ़ाएंगे स्टार्टिंग में, तो आपकी लौंगें सब लौंग चटकेगी और आपके पास आकर गिरेगी, तो समझ जाना आपकी दिव्य दृष्टि खुल चुकी है। जो ये साधना आपने नवरात्रों में करी है दिव्य दृष्टि खोलने की, आपकी पूजा माता काली को स्वीकार है और माता काली ने आपको दिव्य दृष्टि खोलने का वरदान दे दिया है। और आपकी दिव्य दृष्टि में माँ काली साक्षात बैठी है, अन्य देवी बैठी है। ये नवरात्रों के पावन समय में आपको साधना करनी है और बाकी शराब, मीठा, मीट, किसी भी चीज़ का भोग माता को नहीं चढ़ाना है, ठीक है। तो बस आप ये लोग कंटिन्यू करके देख लो, ये मेरी गारंटी है, आपकी दिव्य दृष्टि उसी समय खुलेगी जब पहली बार ये भोग माता को आप लगाओगे। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामना पूरी करे।